दोस्तों, इस video में हम whatsapp पर dark mode जो है वो एक्टिवेट करने वाले हैं। dark mode एक्टिवेट करने के कई फायदे हैं। सबसे पहले तो dark mode एक्टिवेट करने से हमारे मोबाइल की जो बैटरी है वो कम कंज्यूम होती है। दूसरा फायदा यह है कि dark mode से हमारे आंखों को ज़्यादा परेशानी भी नहीं होती है। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है गणेश, आप देख रहे हैं Tech Mind. चलिए शुरू करते हैं।
तो दोस्तों, video शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आप इस चैनल पे नए हो तो इस video के नीचे जो लाल सब्सक्राइब का बटन है उस पर टैप कीजिए, उसके बाद बेल आइकॉन को भी इनेबल कर दीजिए। ये video आपको अच्छी लगे तो इस video को लाइक कीजिए और हो सके तो अपने दोस्तों में भी शेयर कीजिए।
तो दोस्तों, इस video में हम whatsapp पे dark mode जो है वो एक्टिवेट करने वाले हैं। इसके लिए आपको सबसे पहले आपका whatsapp जो है वो अपडेटेड होना चाहिए। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि मेरा whatsapp जो है वो अपडेटेड है, इसलिए मैं सिर्फ इस पर ओपन पे क्लिक करूँगा। तो यहाँ पे देखिए whatsapp जो है यहाँ पे बाय डिफ़ॉल्ट जैसे हम इंस्टॉल करते हैं तो इसका बैकग्राउंड जो होता है वो वाइट होता है। तो वाइट से क्या होता है, हमारी बैटरी भी ज़्यादा कंज्यूम होती है और हमारे आँखों को भी ज़्यादा परेशानी हो सकती है। तो सबसे पहले आपको whatsapp पे dark mode एक्टिवेट करने के लिए यहाँ पे जो थ्री डॉट दिख रहे हैं इस पर आपको टैप करना है। इसके बाद आपको जाना है सेटिंग में, और सेटिंग में यहाँ पर चार्ट एक ऑप्शन होता है उसमें जाना है। तो यहाँ पे एक नंबर का ऑप्शन है थीम का, तो इसमें सिस्टम डिफ़ॉल्ट होता है और डार्क लाइट और डार्क होता है। तो इसमें हमें जो dark mode है इस पर टैप करना है और ओके पर क्लिक करना है। जैसे हम ऐसे करेंगे तो हमारा whatsapp जो है वो पूरी तर-, पूरी तरीके से ब्लैक हो जाएगा, इस पर dark mode जो है वो एक्टिवेट हो जाएगा। तो इस प्रकार से इस ट्रिक से, इस सेटिंग से आप अपने मोबाइल का dark mode जो है वो ईजीली एक्टिवेट कर सकते हो।